आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि हम पास यहाँ पे एक करंट carrying coil है जिसकी रेडियस हम पास यहाँ पे कैपिटल आर के इक्वल गिवन है, और यहाँ पे अपने को बोला कि जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसका रेशियो क्या होगा हमारे पास यहाँ पे। अपने दो डिफरेंट पॉइंट्स बता रखे हैं। पहला पॉइंट क्या है उसके सेंटर पे, और दूसरा पॉइंट बोला उसके एक्सिस पे एक पॉइंट है जिसकी डिस्टेंस क्या है आर बाई रूट थ्री इसके सेंटर से। तो इन दोनों पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसका जो रेशियो आएगा वो क्या आएगा अपने को पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को अपने यहाँ पे सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले अपने पास जो रेडियस गिवन है वो कितनी गिवन है यहाँ पे, वो कैपिटल आर के इक्वल गिवन है। तो मान लेते हैं मेरे पास यहाँ पे ये एक मेरे पास यहाँ पे एक कॉइल है और जो पर सर्कुलर कॉइल है इसकी यहाँ पे एक्सिस हो गई, ठीक है। यहाँ पे ओरिजिन बोलता हूँ मैं, यहाँ पे ओरिजिन पे इसका सेंटर है। इसकी जो रेडियस अपने गिवन है वो किसके इक्वल गिवन है, इसकी जो रेडियस है वो हमारे पास यहाँ पे कैपिटल आर के इक्वल गिवन है। यहाँ से एक axial point है, ठीक है, axial point है जिसकी डिस्टेंस क्या मैं बोल दूँ, एक्स डिस्टेंस बोल दूँ। तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड होता है बी, ठीक है, उसकी वैल्यू क्या गिवन है यहाँ पे, उसकी वैल्यू अपने पास ये एक्स की वैल्यू है वो गिवन है यहाँ पे R by R into root of three. तो यहाँ पे जो axial पोजीशन पे जो मैग्नेटिक फील्ड होता है कॉइल के, उसको बी एक्स डिनोट करते हैं अपन, वो होता है mu naught by two into I into R square divided by R square plus X square to the power three by two. ये होता है हमारे मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू होती है। तो यहाँ पे मेरे पास क्या हो जाएगा, सबसे पहले मैं सेंटर पे कैलकुलेट कर लूँगा। मैं बोलूँगा for centre of coil, centre of coil क्या हो जाएगा यहाँ पे, जो एक्स की वैल्यू वो सिंपली मैं जीरो पुट कर दूंगा, तो एक्स की वैल्यू जीरो पुट करूँगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, जो बी आएगा सेंटर के लिए यहाँ पे मैं बी, सबस्क्रिप्ट में सेंटर के लिए सी बोलता हूँ यहाँ पे, वो क्या जाएगा, हो जाएगा mu naught by two into I R square, X zero हो जाएगा तो क्या रहेगा अंदर, ओनली आर स्क्वायर रहेगा, R square to the power three by two, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगी पावर, तो क्या रहेगा यहाँ मेरे पास, ये होगा mu naught I R square divided by two into यहाँ से हो जाएगा आर क्यूब। तो सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा उसके लिए बी इंटू सी यहाँ पे हो जाएगा सबस्क्रिप्ट में, तो हो जाएगा mu naught I divided by two R. ये मेरे पास क्या आ गया, सेंटर पे जो पॉइंट है उस पर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वैल्यू मेरे पास आ गई। इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट से डिनोट कर रहा हूँ। सिमिलरली मेरे पास क्या है, axial point है यहाँ पे, यहाँ पे मैं अगर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको मैं बोलता हूँ for X is equal to R by root three, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड है उसमें बोलता हूँ बी एक्स बोलता हूँ तो वैल्यू क्या आ जाएगी, हो जाएगी mu naught by two into I into R square divided by R square plus X क्या है आर रूट थ्री, तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, जाएगा three R square to the power क्या आ जाएगा यहाँ पे थ्री बाई टू, तो आ जाएगा mu naught by two into I R square divided by हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा four R square to the power three by two. तो ये क्या हो जाएगा यहाँ से बी एक्स आ जाएगा, उसकी वैल्यू आ जाएगी mu naught by two into I R square. ये क्या आ जाएगा फोर आर स्क्वायर का पहले स्क्वायर रूट ले लूँगा तो कितना आ जाएगा यहाँ पे टू आर आ जाएगा, तो जाएगा two R to the power three, तो आ जाएगा mu naught into I R square divided by two into eight R. तो वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास यहाँ पे, इसकी वैल्यू आ जाएगी, हो जाएगी यहाँ पे mu naught I divide by आ जाएगा सिक्सटीन आर, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। अब हमने क्या बोला कि जो रेशियो है वो फाइंड आउट करना है किस किस का, सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जो X equal to R by two पे मैग्नेटिक फील्ड है उसका, मेरे पास जो रेशियो हो जाएगा बी सेंटर पे divide by B axial position पे। तो सेंटर पे क्या वैल्यू है, सेंटर पे mu naught I by two R divide by X six पे है वो है mu naught I by sixteen R, तो सिक्सटीन आर ऊपर चला जाएगा यहाँ से। तो अगर यहाँ पे अपन देखेंगे क्लियरली तो म्यू नोट आई से म्यू नोट आई कैंसिल हो जाएगा, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, रेशियो क्या रहेगा sixteen by two that is equal to eight by one. तो मेरे पास जो बी सी इस टू जो बी एक्स है उसका रेशियो कितना आ जाएगा, हो जाएगा एट इस टू वन। ये मेरे पास क्या आ जाएगा जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका रेशियो आ जाएगा हमारे पास। यही क्वेश्चन पूछा गया है। तो अगर यहाँ पे अपना ऑप्शन चेक करेंगे कौन सा ऑप्शन अपना करेक्ट है, तो जो ऑप्शन डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you students.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।